स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब करो और बेल आइकन प्रेस करो। इससे नेक्स्ट लेक्चर आपके पास सबसे पहले जाएगा और शेयर करके अपने फ्रेंड्स को भी हेल्प कीजिए। चलिए फिर अभी इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। पिछले सेशन में हमने इस ड्राइंग को, इस ड्राइंग को और इस ड्राइंग को कंप्लीट किया था और मैंने आप सभी से ये वादा किया था कि नेक्स्ट सेशन में, मतलब आज के सेशन में हम आपको आइसोमेट्रिक व्यूज में डायमेंशंस प्रॉपरली कैसे अप्लाई करते हैं उसके बारे में हम जानने वाले हैं। ठीक है, तो आज का लेक्चर बेहद ही इंपॉर्टेंट है। आपके आइसोमेट्रिक में क्या होता है, dimensioning को लेकर बहुत लोग परेशान हो जाते हैं कि बाबा इसमें डायमेंशंस हम कैसे डाल सकते हैं और प्रॉपरली डायमेंशंस कैसे डाल सकते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर डाला गया है, ये सब सही है, बट थोड़ा सा इसमें एरर है। एरर का मतलब क्या है, यहाँ पर देखिएगा तो 38 जो है टेक्स्ट जो है वो टिल्ट है थोड़ा सा, ये इसके सीधा में नहीं आ रहा है। मेरा कहने का मतलब है ज़रा आप गौर से देखिएगा इसको, तो ये देखिए बिल्कुल भी इस प्लेन के बराबर में आ रहा है, यहाँ ये जो डायमेंशन है इस प्लेन के बराबर आ रहा है, यहाँ ये जो डायमेंशन है वो इस फेस के बराबर आ रहा है, मतलब aligned with this face, aligned with this face and aligned with this face. Okay, और यहाँ पर देखेंगे तो अलाइंड नहीं है। आप देखेंगे तो ये देखिए 17 जो दिख रहा है आपको, ये पूरी तरह से इस फेस के हिसाब से नहीं है, ये थोड़ा सा टिल्ट दिख रहा है आपको। ठीक है, तो ये छोटी सी प्रॉब्लम है। यहाँ पर 50 को भी देखेंगे तो ये भी थोड़ा सा टिल्ट दिख रहा है, इस रिब के फेस के साथ अलाइंड नहीं दिख रहा है। तो ये सारी चीजें आज हम क्लियर करने वाले हैं। ओके, सो बिल्कुल भी कान खोलकर और आंख खोलकर और दिमाग खोलकर देखिएगा, किसी भी तरह से दिक्कत आती है then feel free to ask. But इसमें एक और चीज हमें जाननी होगी कि बाबा इसको देखने से पहले, यानी dimensioning देखने से पहले हमें कुछ चीजों की जानकारी होनी चाहिए। तो वो चीज पहले हम देखेंगे। एक नया फाइल यहां से ले लेता हूं मैं, यहां पर ग्रिड को ऑफ कर देता हूं, ऑर्थो को ऑन कर देता हूं। तो आइसोमेट्रिक में dimensioning से पहले हमें कुछ चीजों को जानना पड़ेगा। एनोटेट में जाने के बाद यहां पर हम लोगों को स्टैंडर्ड देख रहा है, एक है स्टैंडर्ड डायमेंशन स्टाइल और एक है एनोटेटिव डायमेंशन स्टाइल। ये दो हैं एक्चुअली बाय डिफॉल्ट। अब थोड़ा आइसोमेट्रिक में जाने से पहले हमें क्या करना होगा, कुछ नए टेक्स्ट स्टाइल को बनाना आना चाहिए हम लोगों को। ठीक है, तो उसके लिए हमें पहले जानना होगा कि टेक्स्ट स्टाइल को हम कैसे बनाते हैं। यहाँ पर अगर आप स्टैंडर्ड को जाते हैं तो यहाँ पर अभी कुछ भी नहीं आने वाला है फिलहाल। तो आप मैनेज टेक्स्ट स्टाइल में चले जाइए। मैनेज टेक्स्ट स्टाइल में जाने के बाद ये दिख रहा है आपका ऑब्लिक एंगल का, ठीक है। तो इसका इस्तेमाल जो होता है वो आइसोमेट्रिक में dimensioning प्रॉपरली अप्लाई करने के लिए किया जाता है, ठीक है। बट अभी हम इसको नहीं देख रहे हैं, अभी हम ये सीख रहे हैं कि बाबा नया टेक्स्ट स्टाइल आप बनाते कैसे हो, ठीक है। तो एक तो यहाँ पर आप यहाँ से जा सकते हो एनोटेट, यहाँ पर जाएँगे मैनेज टेक्स्ट स्टाइल, और यहाँ पर जैसे ही आप न्यू पे क्लिक करते हो, ये देखिए ये जो स्टैंडर्ड है ये बाय डिफॉल्ट होता है, फॉन्ट नेम एरियल है, हाइट वगैरह बाय डिफॉल्ट आप यहाँ से सेट भी कर सकते हो, जैसे कि 0.23 या 0.4 या 0.3 दिख रहा है क्या, 0.3 का ले लेता हूँ हाइट, ये स्टैंडर्ड में है, ठीक है। हम्म? और अगर आप इसका एरियल वगैरह मतलब फॉन्ट नेम वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। यू कैन सी आप बेल एम्प्टी लेना चाहते हैं तो ऐसा कुछ आएगा, आप कैलिब्री वगैरह लेना चाहते हैं, यहाँ से सी फोर कैलिब्री वगैरह लेना चाहते हो तो भी आप आसानी से ले सकते हो। यहाँ से रेगुलर चाहिए तो रेगुलर ले लो, बोल्ड चाहते हो तो बोल्ड ले सकते हो, आई बात समझ में। और आप यहाँ पर 0.5 कर सकते हो, नो इशू। ये देखिए स्टैंडर्ड में मैंने कुछ चेंजेस कर दिए हैं, ठीक है। और इसका हाइट आप 0.5 का ले लिए हैं। अगर आप एनोटेट पे क्लिक करते हो तो ये क्या होता है भाई, अभी एनोटेट का जो मतलब है वो इससे इसके साथ रिलेट करता है। तो मैं जब इसको बताऊंगा, यानी हम लोग मशीन ड्राइंग में ये सब सीखने वाले हैं और प्रिंटिंग एंड लेआउट्स जब हम लोग देखेंगे तब इसके बारे में और भी डिटेल से आपको बताऊंगा कि एनोटेटिव एंड एसोसिएटिव का मतलब क्या है और स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड का क्या मतलब है और ऑन करने से क्या फ़ायदा होगा और ऑन करने से क्या नुकसान होगा। ये सारे चीज़ें हम आपको प्रिंटिंग एंड लेआउट जब डिस्कस करेंगे तब बताएंगे, क्योंकि इसका ज़्यादा इस्तेमाल आपको वहीं पर पड़ने वाला है, ठीक है। तो जब जिसकी ज़रूरत होगी मैं आपको क्लियर कर दूंगा। तो फिलहाल हमने क्या किया है, जो स्टैंडर्ड का फॉन्ट था वो कैलिब्री कर दिया है और इसकी जो हाइट है वो 0.5 कर दिया है। अब देखिए यहाँ पर दो इफेक्ट दिए गए हैं, अप, अप साइड डाउन। ये देखिएगा ये ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है, यहाँ पे क्लिक करेंगे नॉर्मल हो जाएगा। फिर से आप इसको बैकवर्ड यानी राइट साइड से लिखना चालू कर देगा, ठीक है। यानी आप देख सकते हो किस तरह से आ गया है, सो ठीक है। तो ये हो गया। एक और ऑप्शन यहाँ पर दिख रहा है जिसको आप वर्टिकल बोलते हैं, अभी हमारा ये एक्टिव नहीं है। तो ये कुछ सिलेक्टेड फॉन्ट में एक्टिव होता है, सब में नहीं होता है। जिसका एक्सटेंशन एस एच एक्स होता है उसके साथ ही ये हमारा वर्टिकल ऑप्शन ऑन होता है, बाकी का, बाकी के फॉन्ट में होता भी नहीं है, ठीक है। हम्म?
तो फिलहाल मैंने इतना सेटिंग कर दिया है और अगर आप इसी इफेक्ट के साथ कंटिन्यू करना चाहते हैं तो यहाँ से सेट करेंट कर दो और आप यहाँ से क्लोज कर सकते हो, ठीक है। अभी आप जो भी टेक्स्ट वगैरह लोगे, जैसे कि मैंने किया यहाँ पे मल्टी लाइन टेक्स्ट, यहाँ पे मैं इसको टाइप करता हूँ। सपोज मैंने DigitalCADD Solutions कर दिया, DigitalCADD Solutions, वन सेकेंड, यहाँ पर एक मिस्टेक हो गया, ओके। और आप इसको बाहर क्लिक कर सकते हो। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये तो आ नहीं रहा है, आप इसको जूम एक्सटेंड करके देख सकते हो, या तो फिर यहाँ पर आपको एक बार क्लिक करना चाहिए, जूम एक्सटेंड रहा, ये आपके सामने आ चुका है, ठीक है। ये हमारा बाय डिफॉल्ट फॉन्ट रहेगा और बाय डिफॉल्ट साइज रहेगा। अगर आप कोई भी टेक्स्ट यहाँ से लेते हो, या you can see यहाँ पर आप चाहो तो इसके साथ आप अंडरलाइन वगैरह भी कर सकते हो, या you can see underline, आप इसको सबको सेलेक्ट कर सकते हो, यहाँ से आप अंडरलाइन कर सकते हो। और अगर मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ जैसे कि डिजिटल इंडिया का डिजिटल गुरु, तो आप यहाँ से एक ले सकते हो मल्टी लाइन टेक्स्ट, यहाँ से मैं स्टार्ट करता हूँ यहाँ तक, ठीक है। तो यहाँ पर लिखना है आपको डिजिटल, ओके, इंडिया का डिजिटल गुरु। आई बात समझ में? यहाँ से आपने ऐसा ले लिया। ये देखिए, ये तो फॉन्ट का साइज तो सेम ही है, लेकिन अगर आप चेंज करना चाहते हैं इसका साइज तो थोड़ा सा आपको यहाँ पर जाके कम करना होगा, या तो पॉइंट फोर का ले सकते हैं, ठीक है। तो लुकिंग, uh, एब्सोल्युटली राइट, थोड़ा सा इसको मैं अगर बड़ा कर दूं तो ये हमारा काम हो जाएगा। And just delete the space from here, then you can see हमने कैलिब्री फॉन्ट का इस्तेमाल करके ये बड़ा वाला भी लिया और डिजिटल इंडिया का डिजिटल गुरु ये भी लिया। बट अगर, अगर आप फिर दूसरा लेते हो टेक्स्ट तो इसका साइज बाय डिफॉल्ट उतना ही रहने वाला है। आई बात समझ में? पॉइंट फाइव का ही रहेगा। अगर आपको चेंज करना है देन यहाँ से आप वैल्यू चेंज कर सकते हो, लेकिन बाय डिफॉल्ट उस टेक्स्ट का साइज पॉइंट फाइव ही रहेगा, ठीक है। अब देखिए, एक तो ये हमने सेटिंग कर दिया है। अब दूसरा टेक्स्ट स्टाइल अगर आपको लेना है जिसका फॉन्ट अलग हो, साइज अलग हो, है ना, तो ये सब भी आप चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मैनेज टेक्स्ट स्टाइल में जाइए, ये हमारा स्टैंडर्ड हो चुका है। अभी एक और हम लेते हैं फॉन्ट, यानी सॉरी फॉन्ट नहीं, एक अलग टेक्स्ट स्टाइल ही लेते हैं। तो आपको यहां से न्यू में जाना होगा। न्यू में जाने के बाद स्टाइल वन आपका आ चुका है, आप यहां से ओके कर सकते हो। आई बात समझ? अब देखिएगा कि यहां पर स्टाइल वन में आप मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। जैसे कि मैंने स्टैंडर्ड में किया था ना मॉडिफिकेशन, वैसे ही आप स्टाइल वन पे भी कर सकते हो। आई बात समझ में?
चलिए तो अब हम लोग क्या करेंगे, स्टैंडर्ड में भी एक और चीज होता है, यहाँ पर देख सकते हो विड्थ, विड्थ फैक्टर भी है यहाँ पे। अगर 0.5 करते हो तो ये देखिए थोड़ा कॉम्प्रेस हो जाता है, और अगर आप यहाँ से 2 करते हो तो थोड़ा सा स्पेसिंग बढ़ जाता है। देख लीजिए कैसा दिख रहा है, ठीक है। तो इस तरह से हमें नहीं चाहिए, एक्चुअली हमें 1 ही रखना है बाय डिफॉल्ट। आप स्टैंडर्ड में जाओ तो भी 1 रखो, ये हमारा अब यूनिफॉर्म दिखेगा। अगर आप 3 कर देते हैं तो ये देखिए कैसा दिख रहा है, स्पेसिंग बीच में बढ़ जाता है और बड़ा ही बेकार लगता है। तो आप इसका जो विड्थ फैक्टर है वो 1 रखिए जो स्टैंडर्ड है। ओके, यहाँ से अप्लाई करेंगे, यहाँ से क्लोज करेंगे तो देखिए पहले जैसा नॉर्मल हो गया है, ठीक है। अब देखते हैं मैनेज टेक्स्ट स्टाइल में जाता, अभी स्टाइल 1 में हम किसी तरह का चेंजेस करते हैं। अभी इसका जो फॉन्ट है वो हम दूसरा ले लेते हैं कुछ, आप सपोज कर लीजिए कि कैम्ब्रिया ले सकते हो, या यू कैन सी, और इसका साइज मैं 0.8 का ले लेता हूं, या तो फिर 1 का ले लो। एक्चुअली यहाँ पर 1 का मतलब ये होता है कि आप अगर इंचेस में काम कर रहे हो तो 1 इंच इसकी टेक्स्ट की हाइट होगी, और अगर आप एम एम में काम कर रहे हो तो 1 एम एम इसकी हाइट होगी। आई बात समझ में? यहाँ आपको 1 ही रखना है। ऑब्लिक एंगल के बारे में मैं आपको बताऊंगा जब आइसोमेट्रिक में अभी हम लोग अप्लाई करने वाले हैं तब। फिलहाल तो आप इसको भी 0 रख दीजिए। कैम्ब्रिया ले लिया है, यहाँ रेगुलर नहीं, आप चाहो तो इटैलिक ले सकते हो। ये देखिए कुछ इस तरह से दिखने वाला है आपका। और अगर आप यहाँ से इटैलिक नहीं चाहते, बोल्ड चाहते हैं तो आप बोल्ड ले सकते हो। तो इसमें और इसमें यानी कैलिब्री एंड कैम्ब्रिया में फर्क दिखेगा आपको। आई बात समझ में? और ऑब्लिक एंगल हम अभी फिलहाल 0 ही रखते हैं। हाइट जो है ये भी 1 का ले लिया है, यानी इससे डबल आएगा, और यहां से आप अप्लाई कर सकते हो, या तो फिर सेट करंट कर दो तो भी चलेगा। बट क्या है, सेट करंट से क्या होता है, बाय डिफॉल्ट ये स्टाइल आपका ऑन रहेगा, स्टाइल 1। अब जरा सा गौर कीजिएगा, मैं मल्टी लाइन टेक्स्ट का इस्तेमाल कर रहा हूं। ये देखिए बाय डिफॉल्ट इसका फॉन्ट का साइज कितना है, इसका डबल आ जाएगा। यहां पर भी अगर आप टाइप करेंगे DigitalCAD Solutions, तो बाय डिफॉल्ट देखिए आपने इसका साइज बड़ा कर दिया है, यानी 1 यूनिट रख दिया है, यानी इसका डबल हो जाएगा आपका, ठीक है। आप यहां से क्लोज भी कर सकते हो, यस कर दो, और बाद में आप इसको भी बढ़ा सकते हैं इस, इस एरो को पकड़ के। हियर यू कैन सी अभी जो टेक्स्ट का साइज आएगा वो इसके डबल आएगा। और कभी भी आप इसको एडिट कर सकते हैं। यानी अगर आप इसका डायमेंशन स्टाइल चेंज करना चाहते हैं, यानी स्टाइल वन से स्टैंडर्ड में ले जाना चाहते हो, तो ये देखिए आपका फॉन्ट साइज सब कुछ चेंज होगा। फिर से स्टाइल वन में जाते हो, स्टाइल वन में चले गए, फिर से आप स्टैंडर्ड में जाते हो, स्टैंडर्ड में साइज कितना है, 0.5 है। ओके, अगर आप जाते हो डबल क्लिक करके चेक करना चाहते हो तो देख सकते हो इसका हमारा साइज 0.5 है। और अगर आप इस पे डबल क्लिक करते हो तो यहां पर आपका वन है। हाँ, अगर आप चाहें तो मैनुअली इसको चेंजेस कर सकते हैं। आई बात समझ में? एक और ले लेता हूं मैं, जैसे कि यहां पर जाता हूं मैनेज टेक्स्ट स्टाइल, ये रहा न्यू, इसका नाम रहेगा स्टाइल टू और ओके कर दिया। अगर आप स्टाइल टू में भी किसी तरह का कोई नया फॉन्ट चाहते हो, इसमें आप चिल्लर वगैरह लेना चाहते हो तो ले सकते हो यहां से, ठीक है। अब देखिए इसका फॉन्ट ऐसा दिख रहा है, इसका हाइट में 0.6 का ले लेता हूं। आई बात समझ में? ऑब्लिक वगैरह बिल्कुल वैसे ही ले लिया, रेगुलर नहीं चाहता, इसमें तो रेगुलर ही है बस, है ना। अब यहां से आप क्या करो, set current and then close कर सकते हो। तो ये स्टाइल टू में बाय डिफॉल्ट आएगा। और अभी आप कोई टेक्स्ट वगैरह लेते हो और यहां से टाइप करते हो, देखिएगा कैसा आ रहा है। सो DigitalCAD Solutions, तो this is the way of changing your text style. और एक ही फाइल में आप अलग-अलग स्टाइल का, अ, टेक्स्ट ले सकते हो, अलग-अलग हाइट का टेक्स्ट ले सकते हो, अलग-अलग साइजेस का टेक्स्ट ले सकते हो, अलग-अलग फॉन्ट का टेक्स्ट ले सकते हो। तो ये इसका पावर है। अब देखिए जाके अगर आप यहां पर जाएंगे, जैसे कि मैं एनोटेट पे गया तो ये देखिए कितने सारे लिस्ट दिख रहे हैं आपको, है कि नहीं दिख रहे। तो आप अपने मनपसंद का dimension style, sorry text style कभी भी सेट कर सकते हैं और उसमें आप ऑब्लिक एंगल भी सेट कर सकते हैं, यानी टेक्स्ट में भी ऑब्लिक एंगल होता है, डायमेंशन में भी हम अप्लाई करते हैं, लेकिन डायमेंशन में अप्लाई करने के बाद हमें टेक्स्ट में भी वो अप्लाई करना पड़ता है, तभी जाके प्रॉपरली आता है। अभी मैं आपको एक डेमो दिखाता हूं, ठीक है। अभी मैं आपको एक डेमो दिखाता हूं। हम लोग डायमेंशन तो डालना आता ही है हमें, इसमें कोई इश्यू नहीं है। अगर हम चाहें तो सिंपली एक रेक्टेंगल ले लेते हैं, या तो यहाँ से आप कलर थोड़ा सा ग्रीन ले लो, इसका पॉइंट थर्टी ले लो, दैट्स इट। यहाँ से हम इसको ऑन कर देते हैं। जैसे कि मैंने क्या किया, 50 टैब 40 इंटर। एक बार और है कि यूनिट चेक कर लेते हैं, यहाँ पर बाय डिफॉल्ट एम एम में ही है, सो नथिंग टू वरी, ये हमारा आ चुका है। सी फोर सर्कल लेता हूँ, यहाँ से स्टार्ट किया, 20 एम एम का रेडियस ले लिया, टी आर डबल इंटर, यहाँ से आपने इसको हटा दिया। अब देखिए मैं इसमें डायमेंशन अप्लाई करने जा रहा हूं, ठीक है, और वो स्टैंडर्ड नहीं लेता मैं, ठीक है, दूसरा भी चेंज कर सकता हूं कभी भी। तो आप यहां से आप जाके बाय लेयर कीजिए। अब जाके अगर आप कोई डायमेंशन लेते हो, ये देखिए छोटा सा आ गया ना, यहाँ पर देख लो कितना छोटा है, दिख रहा है। तो इसका क्या सॉल्यूशन है? इसका सॉल्यूशन यही है कि आपको एक बार चेक करना चाहिए, ठीक है। कैसा, आप जाके एनोटेट में जा सकते हो, स्टाइल टू आ गया हमारा, वी डोंट नीड दैट. आप चाहें तो इसको पकड़ के यहाँ से स्टैंडर्ड में चेंजेस कर सकते हैं, और स्टैंडर्ड में इसका साइज क्या है उसके हिसाब से ही ये काम करेगा। नहीं तो फिर डी फोर डायमेंशन स्टाइल में जाइए, यहाँ से मॉडिफाई में जाइए, ये रहेगा हमारा टेक्स्ट, और टेक्स्ट का यहाँ पर देख सकते हो पूरी तरह से ऑफ है, और ये ऑफ इसलिए है कि हमने स्टैंडर्ड लिया हुआ है। आप उसको बदल भी सकते हैं, नथिंग टू वरी, कभी भी चेंज कर सकते हैं। आई बात समझ में? तो मैं आपको बताऊंगा कैसे ये सारी चीजें चेंज करनी है। सो तो फिलहाल मैं क्या कर लेता हूं, इसको पकड़ के आप स्टैंडर्ड पे चले जाइए, ये रहेगा हमारा स्टैंडर्ड, और फिर से एस्केप करूंगा तो क्या होगा, स्टाइल टू सेलेक्ट हो जाएगा। तो इसके पीछे का कारण ये है कि मैंने उसको सेट करेंट किया हुआ है। अगर आपको सेट करेंट में स्टाइल टू नहीं चाहिए तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ स्टैंडर्ड में जाके इसको सेट करेंट कर दो, ठीक है, और क्लोज कर दो। अब इसको मैं डिलीट कर देता हूं। यहाँ से अभी बहुत कुछ चीज़ें हमें सीखनी है, उसके बारे में भी आपको पूरी तरह से जानकारी मिलेगी। जैसा कि आप देख पा रहे हैं टेक्स्ट का साइज बहुत छोटा दिख रहा है, एरो का साइज बहुत बड़ा दिख रहा है। तो ये सारे चीज़ें किसके वजह से हो रहा है, हमने यूनिफॉर्मली सेटिंग नहीं किया हुआ है, तो वो सारे सेटिंग्स आपको पता चल जाएगा, डोंट वरी। मैं अभी तो ये पता चल गया ना कि कैसे हम लोग नए नए टेक्स्ट स्टाइल को सेट कर सकते हैं। एक ही फाइल में हम लोग अलग-अलग डिजाइन का, अलग-अलग साइज का, अलग-अलग फॉन्ट स्टाइल यूज कर सकते हैं। आई बात समझ में? तो ये हमें याद रखना है। और एक और चीज यहाँ हमें देखनी है, मैं भूल गया था। अभी देखिएगा, अगर आप यहाँ पर जाते हो मैनेज टेक्स्ट स्टाइल, तो जैसे कि ये वर्टिकल वाला ऑप्शन कब ऑन होगा हमारा, ये वर्टिकल वाला ऑप्शन तभी ऑन होगा जब आपका यहाँ पे देखिएगा, मैं एक और ले लेता हूँ, चलो यहाँ से न्यू लिया मैं style number three and then okay कर देता हूँ। यहाँ पर मैं थोड़ा एस एच एक्स वाला कुछ ले लेता हूँ। हाँ, here you can see S H X, और यहाँ पर देखिएगा स्क्रिप्ट्स एस एच एक्स। तो ये जो फॉन्ट होते हैं वो हमें जैसे ही सेलेक्ट करूंगा, ये देखिए वर्टिकल मेरा ऑप्शन ऑन हो गया है। इसके अलावा आपके पास, अ, अगर कोई फॉन्ट नहीं है तो आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हो, इसमें ऐड भी कर सकते हो, बट फिलहाल हमारे पास दो हैं। तो अगर मैं यहाँ पर नहीं क्लिक करता, ऐसे लेता हूं, तो ये देखिए वर्टिकल हमारा ऑफ हो गया है। फिर आप यहाँ से क्या करो, एस एच टाइप करो, यहाँ से आपको मिल जाएगा जिसका एक्सटेंशन एस एच एक्स रहेगा। ये यू कैन सी, जैसे ही आप इसको सेलेक्ट करेंगे वर्टिकल हमारा ऑन हो गया है। आप इसको ऑन कर सकते हो, ऑन कीजिए और अप्लाई कीजिए और यहां से क्लोज कीजिए। अब जो भी टेक्स्ट लीजिएगा यहां से आप ऐसे करो तो ये देखिए हमारा digitalCAD टाइप करता हूं, डिजिटल CAD Solutions. तो हियर यू कैन सी ये हमारा कैसा आया है, वर्टिकल आया है। आई बात समझ में? यहाँ पर आप कैसे भी ले लो, आप अगर इसको बढ़ाते हो तो ये एक ही लाइन में आ जाएगा, बट सब वर्टिकल ही आएगा। हियर यू कैन सी। तो इसके लिए कुछ सेलेक्टेड फॉन्ट्स हैं, अगर आप उस सेलेक्टेड फॉन्ट का इस्तेमाल करते हो तो ही वर्टिकल वाला ऑप्शन ऑन होगा। स्टाइल का शॉर्टकट होता है एस टी एंटर, वही डायलॉग बॉक्स आपके सामने आएगा। स्टाइल का शॉर्टकट ये है। ओके, तो ये रहा। अभी हम अलग-अलग dimension style, sorry text style कैसे ऐड कर सकते हैं और उसमें तो अभी जो है हम लोगों को इसकी तो ज़रूरत नहीं है, अगर आप चाहें तो इसको हटा भी सकते हैं। यहाँ से आप राइट क्लिक करके आप इसको डिलीट भी कर सकते हो, बट बाद में यहाँ पे स्टैंडर्ड पे चले जाओ और इसको जाके आप राइट क्लिक करके रीनेम, सेट करेंट वगैरह कर सकते हो। ठीक है, आप इसको चाहो तो डिलीट भी कर सकते हो, यूज बिग फॉन्ट भी कर सकते हो। बड़े फॉन्ट का इस्तेमाल अगर करना है तो आप यहाँ से भी कर सकते हो। देखिए इतने सारे हमारे पास हैं एस एक्स फॉन्ट, तो आप इसका भी इस्तेमाल कर पाएंगे। तो इसका इस्तेमाल आपके लिए, अ, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है, तो ये इसका रहा। अगर, अ, इस तरह के एस एक्स फॉन्ट लेते हो, एस एच एक्स फॉन्ट, तभी जाकर के ये वर्टिकल वाला ऑन होगा, नहीं तो नहीं होता है। आई बात समझ में? तो चलिए मैं अप्लाई करके यहाँ से क्लोज कर देता हूँ। इस तरह से हमने, आ, किस तरह से टेक्स्ट स्टाइल को क्रिएट कर सकते हैं और अपने ड्राइंग में अप्लाई कर सकते हैं, ये देख लिया है। अब मैं आपको बताता हूं शुरू से, इसको आप क्लोज कीजिए। ये हमारा isometricdrawing में आ चुके हैं और हम इसमें क्या करने वाले हैं, अ, उसी तरह का मतलब डायमेंशन डाल के दिखाता हूं। एक नया फाइल चाहो तो ले सकते हो, फिलहाल मैं इसको क्लोज कर देता हूं। एक बिल्कुल भी ब्रांड न्यू फाइल लेते हैं यहाँ से, ए CAD I S O dot D W T ले लिया मैंने। ठीक है, यहाँ पर हमने कुछ भी क्रिएट नहीं किया है, एक नया फाइल लिया तो वो सारे सेटिंग्स आपके चले जाते हैं। ओके, अब देखिए ग्रिड को ऑफ करता हूं, ऑर्थो को ऑन करता हूं, यूनिट वगैरह एक बार चेक कर लीजिए हमारा सही है कि नहीं है। आप यहां से ऐसे ले लें। फिर हमें क्या करना है, isometricdrawing बनानी है। एक छोटा सा ही ले लेता हूं, सिंपल सा, और ज़रा आप इसका फॉन्ट चेंज कर दें, लाइन थिकनेस, कलर वगैरह चेंज कर दें, इसको ऑन कर दें। एक सिंपल सा मैं बना के दिखाता हूं, आइसोमेट्रिक drafting ऑन कर लेता हूं मैं यहां से।
Here you can see line ले लिया मैंने। इधर से आपको करना है, सपोज मैं ज़्यादा नहीं लेता, पचास, थोड़ा जूम कर देता हूँ और एफ फाइव प्रेस करते हैं, इधर से सिक्सटी इंटर, ठीक है, फिर इधर से फिफ्टी इंटर और यहाँ पे आपको क्लोज कर देना है। उसके बाद एक और लाइन ऊपर की तरफ जाता हूँ मैं, सपोज पच्चीस, एफ फाइव, ऐसा इस तरह से आप सिंपल सा ले लो, फिर बाद में मैं कॉम्प्लिकेटेड ऑब्जेक्ट्स में अप्लाई करके दिखाऊंगा। एफ फाइव प्रेस करके आप चेंज कर सकते हो, या तो आप उसको अभी तो कॉपी भी कर सकते थे, मैंने क्रिएट कर लिया है। टी आर डबल इंटर इस तरह से हटा दीजिए आप, ठीक है। इन दोनों लाइन को आप इरेज कर सकते हो। जैसा कि आप देख पा रहे हैं एक हमने छोटा सा बॉक्स बनाया है। अभी मैं एक लाइन ले लेता हूँ, यहाँ से यहाँ तक आइसो सर्कल लेता हूँ, एक्सिस एंड आइसो सर्कल इधर से लिया मैंने, यहाँ से मैं पंद्रह ले लेता हूँ रेडियस इसका। इसको मैं अभी डिलीट कर देता हूँ। सेलेक्ट किया, यहाँ से सी ओ फॉर कॉपी, आप इसको एफ फाइव प्रेस करके ऊपर ले लीजिए तीस के आसपास, ठीक है। फिर मैं लाइन लेता हूँ, here you can see quadrant to quadrant ले लो, फिर यहाँ से आप क्वाड्रेंट टू क्वाड्रेंट ले लो, टी आर डबल इंटर, ये सारे चीज़ें हम हटा सकते हैं, इरेज कर देता हूँ। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमने एक पूरा isometricdrawing बना लिया है। एक और चीज़ मैं कर लेता हूँ, जैसे से आपको और भी फ़ायदा हो जाएगा। और टैब प्रेस करता हूँ मैं ज़रा सा, और इसका एंगल में ज़ीरो कर देता हूँ। इसका भी आपको काफ़ी यूज़ होने वाला है, क्योंकि एंगल में बहुत लोग परेशान हो जाते हैं। चलिए, तो अभी मैं आपको डायमेंशंस अप्लाई करके दिखाता हूँ। यहाँ से आप बाय लेयर ले लो और इसका कलर आप सियान ले लो। यहाँ क्योंकि isometricdrawing है तो आप linear का इस्तेमाल मत कीजिए, आप यहाँ से अलाइंड का इस्तेमाल कीजिए। ये मैंने सेलेक्ट किया, इसको सेलेक्ट किया और ये ले लिया। ये देखिए आ रहा प्रॉपरली। फिर यहाँ से रिपीट करता हूँ, ये लेता हूँ, इसको भी ले लिया, फिर आप इसको भी ले लिए, ठीक है। हियर यू कैन सी तीन डायरेक्शन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, है ना। तो ये हमने लिया। अभी देखिएगा कि एक और चीज़ हमें दिखानी होगी, एंगल। यहाँ से एंगल लीजिए, ये है हमारा थर्टी डिग्री का और ये है हमारा नाइन्टी डिग्री का, देख सकते हो, और ये है हमारा वन फिफ्टी डिग्री का। तो ये हमारे लिए बेहद इंपॉर्टेंट होता है एंगल कैलकुलेशन। और नहीं तो मैं क्या कर लेता हूँ, एक कॉपी कर लेता हूँ, क्योंकि दोनों चीज़ें एक जगह पर अगर रहेंगी तो हमारा दिमाग कंफ्यूज कर जाएगा, ठीक है। तो आप एक में एंगल दिखाइए, और एक में पूरा डायमेंशन दिखाइए। जब तक ये सारी चीज़ें क्लियर नहीं होती हैं तब तक, बाकी का हम बाद में जब एक बार कॉन्फिडेंस आ जाए तो हम उसको देख सकते हैं, नो इश्यू, ठीक है। यहाँ से आप ऐसे भी हम कर सकते हैं, नथिंग टू वरी। ये यू कैन सी ऑर्थो को ज़रा सा ऑफ कर देंगे तो और भी आसानी से आप इसको मूव कर पाएंगे। या यू कैन सी मैंने ऐसा क्यों लिया है, क्योंकि आपके लिए आसान होगा। या यू कैन सी देखने में, ठीक है, नहीं तो ये बाहर भाग रहा है। अब जाके फिर से ऑर्थो को ऑन कर देता हूँ। अभी ज़रा गौर कीजिएगा, इसमें से ये सारी चीज़ें हम डिलीट कर देते हैं। अब ज़रा गौर कीजिएगा कि इस डायमेंशन को मुझे इस लाइन के बराबर में चाहिए अलाइनमेंट, ठीक है। तो इसका एंगल कितना है, यानी इस लाइन की बात कर रहा हूं, तो इस लाइन का एंगल कितना है, डेढ़ सौ। आई बात समझ में? तो ऑब्लिक एंगल इस डायमेंशन के लिए हमें डेढ़ सौ डालनी होगी, जहां देख सकते हो यहां पर आप, ठीक है। तो ऑब्लिक एंगल के लिए हम कहां पर जाते हैं, इसके भी दो तरीके हैं, या तो आप एनोटेट में जाओ, डायमेंशन में जाओ, और ये है हमारा ऑब्लिक एंगल। दूसरा क्या है, आप डायरेक्ट यहां पर डायमेंशन में जाओ और here you can see oblique angle, तो आपको यहां पर क्लिक कर लेना है, या तो आप डायरेक्टली ऑब्लिक टाइप भी कर सकते हो, ओ बी एल आई इस तरह से टाइप करेंगे, ऑब्लिक क्यू, ठीक है, यहाँ क्यू यू ई कर सकते हो। नहीं आ रहा है तो आपको यहीं से लेना चाहिए, ठीक है, या तो यहां से ले लो या तो फिर डायमेंशन में जाके इधर ऑब्लिक ले लो, ठीक है। तो इसको, इस डायमेंशन को इस लाइन के बराबर अलाइन करना चाहता हूं, तो इसका एंगल कितना है, डेढ़ सौ। तो आपको ये सेलेक्ट करना है, ऑब्लिक लेने के बाद इंटर, और यहां पर डेढ़ सौ डाल देनी है। ये देखिए, तो ये जो डायमेंशन है हमारा इसके बराबर में आ चुका है। अच्छा, अभी इस, इस डायमेंशन को इस लाइन के बराबर में करना चाहता हूं, इस लाइन के बराबर, तो इस लाइन का एंगल कितना है, ये हमारा थर्टी डिग्री का है। तो आपको क्या करना है, ऑब्लिक लेना है, यहां से या तो यहां से, दोनों से कहीं से भी ले लो। ऑब्लिक लिया, इस डायमेंशन को सेलेक्ट करता हूं और इंटर करता हूं, इसका कितना है, थर्टी डिग्री, ये डाल दो थर्टी डिग्री। आई बात समझ में? ये देखिए इस लाइन के बराबर में इस डायमेंशन स्टाइल का पूरा अलाइनमेंट हो गया है। अच्छा, अभी एक और बात करता हूं, इस डायमेंशन को किस किस फेस के बराबर या किस लाइन के बराबर चाहिए, तो इसके बराबर चाहिए ना, तो आप इसका एंगल कितना है पता है, इस यहां से यहां तक का कितना है, आप थर्टी ले सकते हो, या यू कैन सी. आई बात समझ में? तो बिल्कुल भी इसके बराबर में चाहिए तो आप इसको भी थर्टी ले लो, यहां से आप ऑब्लिक ले लो, इसको सेलेक्ट करो, इंटर करो, थर्टी डिग्री डाल दो। ये देखिए कितना कमाल का हो गया है। अब तो ये डायमेंशन, डायमेंशन स्टाइल तो यहां पर परफेक्ट आ गया, बराबर है ना। लेकिन क्या ये टेक्स्ट जो है, ये जो टेक्स्ट है हमारा, वो वो इस फेस के मतलब इस एंगल में है क्या? नहीं है ना। ये देखो पहले जैसा ही है, ये भी देखो पहले जैसा ही है। मेरा कहने का मतलब जरा सा गौर कीजिएगा। तो यहाँ पर हम लोगों को टेक्स्ट स्टाइल क्रिएट करना होगा। अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको बताया है टेक्स्ट स्टाइल कैसे बनाते हैं। तो आपको कुछ भी नहीं करना है, एक प्लस थर्टी, एक माइनस थर्टी और एक जीरो का रख सकते हो, ठीक है, टेक्स्ट स्टाइल। तो यहाँ पे आपको मैनेज टेक्स्ट स्टाइल में जाना है और कुछ भी नहीं करना। अगर मैं यहाँ पर ही क्रिएट कर देता हूँ, ये जीरो को रहने देता हूँ, इसमें हम किसी भी तरह से कोई मॉडिफिकेशन नहीं करेंगे। मैं नया ले लेता हूँ, स्टाइल वन ओके कर देता हूँ और सिर्फ ऑब्लिक एंगल इसका जो है थर्टी कर देता हूँ और यहाँ से अप्लाई कर देता हूँ, क्लोज कर देता हूँ। सेट करंट वगैरह कुछ भी नहीं करता। अभी देखिएगा गौर से, तो इसको मैं सेलेक्ट करता हूं और यहाँ पे स्टैंडर्ड पे जाने के बाद ये देखिए स्टाइल वन है, ये दिख रहा है आपका स्टाइल वन। जैसे ही आप स्टाइल स्टैंडर्ड में ऐसा था, टेक्स्ट का अलाइनमेंट देखिएगा, स्टाइल वन पे जाते हो तो ये देखिए कैसा आ गया हमारा, कितना कमाल का दिख रहा है, है कि नहीं, यानी इसके बराबर में आ गया। अभी अगर आप इसको लेते हो स्टाइल वन में तो यहां पर थोड़ा सा गड़बड़ आ जाएगा। ये देखिए पूरी तरह से वर्टिकल दिख रहा है, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, बट वैसा तो हमें नहीं चाहिए ना। तो इस साइड के लिए हम माइनस थर्टी वाला ऑब्लिक एंगल सेट कर सकते हैं। तो एक और हमें टेक्स्ट स्टाइल क्रिएट करना होगा। यहां से फिर से आपको मैनेज टेक्स्ट स्टाइल में जाना होगा, एक न्यू ले लेता हूं, स्टाइल टू ओके, और इसमें जो है माइनस कर दो, ओके, अप्लाई कर देता हूं, यहां से क्लोज कर देता हूं। यहां से आपको क्या कर, do you want to save your changes, yes okay. अब मैं इसको सेलेक्ट करता हूं और स्टाइल नंबर टू में जाके कन्वर्ट करता हूं। Here you can see style two में कन्वर्ट कर दिया। तो देखिए इसका भी परफेक्ट आ चुका है। ये देख लो कितना कमाल का है, है ना? आ? बिल्कुल जैसा टेक्स्ट का, जैसे डायमेंशन, ये डायमेंशन लाइन का स्टाइल था वैसे ही हमारा टेक्स्ट स्टाइल भी चेंज हो चुका है। और इसके लिए हम क्या कर लेते हैं, जरा से चेक करते हैं। इसको सेलेक्ट करता हूं, यहां से जरा चेक कर लेते हैं कौन सा इसमें परफेक्ट बैठता है कि नहीं बैठता है। नहीं तो हम ये भी नहीं चलेगा, ये चलेगा, देख लो परफेक्ट दिख रहा है ये हमारा, ठीक है ना। ये नहीं चाहिए, ये चाहिए। हियर you can see, तो कितना कमाल का है। ये भी हमारा परफेक्ट हो गया, ये भी हमारा परफेक्ट हो गया, ये भी हमारा परफेक्ट हो गया। तो ये फायदा होता है यहां पर टेक्स्ट स्टाइल नया क्रिएट करने का, तो आप आराम से अप्लाई कर पाओगे। और ये एंगल आपको हमेशा याद रखना है, यहां से यहां तक आपको 30, यहां से यहां तक 90 और यहां से यहां तक टोटल 150 का होता है। अच्छा, एक और चीज जो हमें डायमेंशन में तकलीफ देता है वो है आ, सर्कुलर डायमेंशन में, यानी अगर सिलेंडर का रेडियस या डायमीटर दिखाना रहा या उसकी हाइट दिखानी रही तो बड़ी दिक्कत देती है, है ना, या फिर इसका लोकेशन वगैरह दिखाना रहा तो बड़ी दिक्कत आ जाती है। तो आप उसके लिए क्या कर सकते हो ये मैं आपको बताता हूं, ठीक है। तो सबसे पहला काम तो आपको क्या करना है, यहां से आपको सेंटर लाइन ले लेनी है। जैसे कि मैं रेड लेता हूं और अदर में जाता हूं, लोड में गया, सी फोर सेंटर और ये सेंटर टू ले लो। ओके, आ, बहुत कुछ सीखना पड़ेगा हम लोगों को अभी, है ना। अभी तो मेन मेन चीज़ हम लोगों का बाकी ही है। आप यहाँ से पकड़ के यहाँ तक चले जाइए, यहाँ पर नहीं दिख रहा था आप ऐसे चले जाओ और फिर यहाँ से पकड़ के एफ फाइव प्रेस करें, ऐसे चले जाइए, टी आर डबल इंटर, इसको हटा दो और इसको भी हटा दो। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, आप चाहो तो इन दोनों को लाइन टाइप स्केल कर सकते हैं, L T S line type scale, और यहाँ पर पॉइंट फोर का कर देता हूँ। तो इससे क्या होता है कि हमारा स्केल चेंज हो जाता है। अब यहाँ पर आपको डायमेंशन दिखानी है तो ज़रा गौर कीजिएगा, हमने डायमेंशन स्टाइल ये लिया था और इसको हम लिए थे बाय लेयर। अब यहाँ पर हम लोगों को क्या करना है, अलाइन लेना है। अब देखिए यहाँ से इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ और इसको भी सेलेक्ट किया, ये देखिए कैसा आ रहा है। सो आई बात समझ में? और फिर आप यहाँ से पकड़ें और यहाँ पर चले जाएं, ऐसा ले लेते हैं, काम हो गया। अभी देखिए इसको आप कैसा लेंगे, इसको आप कैसा लेंगे, ये हमें पूरा समझ के करना पड़ेगा। तो बेसिकली आप इसको किसके बराबर चाहते हो, इसके बराबर ना, इस लाइन के बराबर। तो इसका एंगल कितना है, देखिए यहां से 30 डिग्री है, तो बस ऑब्लिक एंगल 30 कर दो। ये रहा ऑब्लिक, इसको सेलेक्ट करता हूं, इंटर करता हूं, 30 इंटर, here you can see, दिख रहा है 30 डिग्री। अब देखिए जैसा यहां पर डायमेंशन स्टाइल है यहां पर नहीं है, क्योंकि ये जो एनोटेशन में जाकर चेक कीजिएगा स्टाइल 2 वाला ले लिया है आपका, बाय डिफॉल्ट तो यह स्टैंडर्ड ही रहना चाहिए, है ना, कोई बात नहीं, पिछले सिलेक्शन किया था हमने, वो हमने हटाया नहीं था। और इसको देखिएगा, इसको आप किसके बराबर चाहते हो, इस लाइन के बराबर ना, तो आपको यहां पर ऑब्लिक एंगल 150 का करना चाहिए। यहां से लीजिए इंटर, 150 का कर दिए, हियर यू कैन सी कितना परफेक्ट आ गया है। अब देखिए इस साइड हमें कौन सा लेना है तो आप चेक कर सकते हो यहां से, ये देखो परफेक्ट आ गया, ले लो। और इधर जाइए, अब चेक कीजिए यहां से, ये देखो इधर आ गया हमारा। तो यही तो है, बस देख लो कितना कमाल का आ रहा है ना, perfectly aligned, perfectly aligned. Okay, ये जरूरी चीज है। आप जरा इसको डिस्टेंस वाइज कम करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, इट्स अप टू यू। अब जरा एक और चीज दिखानी है हम लोगों को, सिलेंडर की हाइट दिखानी है, सिलेंडर की हाइट दिखानी है, तो वो हम कैसे दिखाएंगे, अलाइंड से ही लेना है। तो आप क्या कर सकते हो, यहां से पकड़ के यहां तक ले लिया। अब देखिएगा ये थोड़ा सा यहीं पर ही अगर आप क्लिक कर दें तो ज्यादा बेहतर रहेगा। ये यू कैन सी, ये देखो परफेक्टली इसका हाइट भी आपके सामने दिख रहा है।
और अब इसका रेडियस की बारी, तो रेडियस यहाँ पर आप इस कमांड से नहीं दिखा सकते, ये हमारा रेडियस सर्कल के लिए, ना कि आइसो सर्कल के लिए। और बेसिकली ये तो एक इलिप्स ही है ना, है? तो अब इसके लिए थोड़ा सा हम लोगों को आ, इधर शायद हमने थर्टी का लिया था, है ना, तो ये हमें याद रखना पड़ेगा। डबल क्लिक करके आप यहाँ पर मेजर और माइनर यानी पंद्रह दूना तीस का हो सकता है ये हमारा, ठीक है। चेक कर लेते हैं हम, अगर कंफर्म नहीं है तो एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा। यहाँ से आइसो सर्कल ले लो और यहाँ से एफ फाइव प्रेस करता हूँ। जैसा कि आप देख पा रहे पंद्रह दूना तीस, पंद्रह रेडियस आए, तो ये हमें लीडर से लेना चाहिए, ऐसे नहीं आता ये हमारा। तो यहाँ पर जाने के बाद आपको लेना है, ये यू कैन सी, आप किधर भी जा सकते हो, जहाँ से क्वाड्रेंट रहेगा ना यहाँ से मत लीजिएगा, बस यहाँ प्रोजेक्शन वगैरह आ रहा है ना वहाँ से लें तो ज़्यादा बेहतर है। यहाँ से देखिएगा, इसके आसपास अगर मैं ले लूँ कहीं तो, यानी यहाँ से नहीं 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 रुक जाइए थोड़ा सा, वन सेकेंड, मैं इधर से ले लेता हूँ थोड़ा सा, इधर लिया और जाके आप थोड़ा ऑर्थो को ऑफ कर दें और मैं इसको ऐसा कुछ ले लेता हूँ। यहाँ से भी लेना चाहूँ तो ले सकता हूँ ऐसा। आर फॉर रेडियस कैपिटल में लीजिए फिफ्टीन एंड बाहर क्लिक कर दें। अब यहाँ एक लाइन ले लेना चाहिए आपको सेंटर से दिखाने के लिए, बाकी का और कुछ नहीं है। तो इस तरीके से आपको आर्क का या सर्कल का रेडियस दिखाना पड़ेगा। तो आई होप जो कंसेप्ट था इसमें आप ले चुके हो, ठीक है। ये देखिए, तो यही तरीका है डायमेंशन स्टाइल सेट करने का और टेक्स्ट स्टाइल सेट करने का। तो इसमें आपको पूरी तरह से अलाइंड मिल जाएगा। आई बात समझ में? और ये चीज़ बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर अगर आप इस एंगल को याद नहीं रखेंगे, यहाँ से यहाँ तक थर्टी, नाइन्टी, वन फिफ्टी, तो मतलब प्रॉपरली आप अलाइन नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पर हमने डायमेंशन को भी अलाइन कर दिया, डायमेंशन मतलब ये डायमेंशन लाइन को, एक्सटेंशन लाइन को भी और टेक्स्ट स्टाइल को भी हमने चेंज कर दिया। तो यहाँ आपको पता चल गया होगा कि how can we create a new text style and how could we select the dimension and apply to it. Okay, तो बस ये इंपॉर्टेंट था। अब जरा सा एक मैं एग्जांपल लेता हूं और एक बड़े ड्राइंग में पूरे डायमेंशंस को अप्लाई करके दिखाता हूं ताकि आपका कॉन्फिडेंस और बढ़ जाए। तो let's open a isometric an isometric file. Here you can see हमने जो लास्ट सेशन में बनाया था मैं उसी को खोल लेता हूं और यहां पर वो सारी की सारी चीजें डिलीट कर देता हूं जो हमने अभी लिया हुआ है। Okay, we don't need them all.
और हम क्या करेंगे, फिर से ये लिया था हमने, इसको डिलीट कर देंगे, यहाँ से इसको भी हम डिलीट कर देंगे। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर हमने पहले से कुछ चीज़ें ले लिए हैं, बट हमें नहीं चाहिए वो सब। हम स्टैंडर्ड में लेते हैं, पहले स्टैंडर्ड में चला जाता हूँ और अगर इसमें किसी भी तरह से कोई प्रॉब्लम है तो आप उसको सेट कर सकते हो। ये हमारा ज़ीरो रहेगा बिल्कुल भी, ये हमारा टेक्स्ट हाइट जो है वो ज़ीरो ज़ीरो रहिए रखिए और यहाँ से अप्लाई कर देते हैं, सेट करंट कर देता हूँ, यहाँ से ओके कर देता हूँ। We don't want to use anything else about except standard text style. तो पहले हम स्टैंडर्ड लेंगे और फिर जहाँ जहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी वो सारी चीज़ें हम लेंगे, ठीक है। तो मैं दोनों को थोड़ा मिनिमाइज कर देता हूँ ताकि एक ही स्क्रीन में हमारे दोनों दिखाई दें, ताकि हम आराम से उसको अप्लाई कर पाएँ। तो एक एक चीज़ मैं यहाँ पर अप्लाई करने वाला हूँ और दूसरी बात ये है कि हम टेक्स्ट को भी ठीक करने वाले हैं, ठीक है। तो उसके लिए थोड़ा सा मैं क्या कर लेता हूँ, आ, मैं जो ये जो टेक्स्ट स्टाइल लिया है ना उन सबको डिलीट कर देता हूँ। We don't need that actually. तो आप यहाँ से अगर डिलीट करना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हो, राइट क्लिक करके यहाँ से डिलीट कर दो, ओके कर दो। और यहाँ वन सेकेंड, यस, इसको भी हमें राइट क्लिक करके डिलीट करना है। Style in use can't be deleted, मतलब इस स्टाइल का कहीं तो यूज़ किया गया है, ठीक है। तो we don't want to use that text style, तो डिलीट कर देते हैं। जितने भी मैंने अप्लाई किया था वो सारे स्टाइल को डिलीट कर दिया और बाद में हम जाके इसको डिलीट करेंगे। यहाँ से राइट क्लिक करेंगे, डिलीट करेंगे। Style in use can't be deleted, कहाँ पर यूज़ किया है भाई इसका मैंने, यहाँ से ज़ीरो कर दो, वी डोंट वांट टू, यहाँ से भी आप डिलीट कर सकते हो। स्टाइल इन यूज़ किधर यूज़ किया है मैंने, इधर तो नहीं दिख रहा है। ओके ठीक है, जाने देते हैं, कोई इशू नहीं है, वही है बस एक में प्लस थर्टी, एक स्टेट इसमें तो ज़ीरो रखिए। स्टाइल वन में हम क्या करेंगे, थर्टी कर देता हूँ, यहाँ से अप्लाई कर देता हूँ और स्टाइल टू में माइनस थर्टी कर देता हूँ। बस इतना ही करना है हम लोगों को, इतना ही करना है, ओके। और यहाँ से आप क्लोज कर सकते हो, यस कर सकते हो। तो ज़्यादा कुछ हमें फर्क नहीं पड़ने वाला। एक में क्या लिया है, स्टैंडर्ड, स्टाइल वन, स्टाइल टू, बस इतने की ज़रूरत पड़ती है। अब चलिए हम लोग डायमेंशंस लेते हैं, ठीक है। अब डायमेंशंस के लिए हमने लेयर तो लिया हुआ है, खैर कोई बात नहीं, आप इसका कलर बदल दीजिए ज़रा। और यहाँ से मैं सियान ले लेता हूँ और ओके कर देता हूँ। सियान तो पहले से हमारा टेक्स्ट का कलर है, आप इसका कलर जो है वो ऑरेंज कर दें ज़रा सा, ऑरेंज, जैसा कि आप देख पा रहे हैं परफेक्टली। और ये सब जो है ना, ये सब हटा ही दो यार, बड़ा इरिटेटिंग लगता है, ठीक है, ये रहने देते हैं, ठीक है। हम्म?
डायमेंशंस का कलर भी हम थोड़ा दूसरा कर लेते हैं। यहाँ से मैंने ऐसा ले लिया और ये कलर किसका है, हो गया हमारा सेंटर लाइन का कलर मैं रेड कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि सेंटर की भी ज़रूरत बहुत पड़ती पड़ने वाली है। तो इसमें थोड़ा सा क्या है, हम लोगों को टाइम जाएगा, ओके, बट सीख जाएंगे हम लोग परमानेंटली। चलिए तो फिर डायमेंशंस अप्लाई करना स्टार्ट कर देते हैं हम लोग। यहाँ से आपको क्या करना चाहिए, अलाइन लेना चाहिए। हियर यू कैन सी 46 का है, आप इसको सेलेक्ट कीजिए। यहाँ से ये हमारा 46 का आ चुका, पहले से हमने सेलेक्ट किया हुआ है, दैट्स वाई ऐसा कुछ आ रहा है। तो हमें क्या करना चाहिए, यहाँ से जो है ऑब्लिक एंगल जो है आप सेट कर, करते चलें तो ज़्यादा बेहतर होगा। इधर सेलेक्ट करके 150 का ले लो, नो इशू। ये यू कैन सी, तो टेक्स्ट का स्टाइल पहले से हमारा आया हुआ है, है ना। आप चाहें तो इसको चेंज भी कर सकते हैं, या यू कैन सी मैंने इसको सेलेक्ट किया था इसलिए वो ऐसा आ रहा है, और बाद में आप इसको बदल सकते हो। जैसे कि ये लिया, यहाँ से आपको चेंज करना है, जैसे स्टाइल 1 तो गड़बड़ हो गया, स्टाइल 2 में चाहिए, ठीक है, तो ये ऑटोमेटिक आएगा हमारा। अगर आपको नीचे चाहिए, नीचे नीचे चाहिए तो ये हमारा कैसा 90 डिग्री का आएगा ऑब्लिक एंगल। यहाँ से आपको डायमेंशन में जाना है, ऑब्लिक ले लेता हूँ, 90 डिग्री कर दो आप, यहाँ से 90 डिग्री कर दो, आ गया। अब इसका जो है वो हमें चेंज, चेंज करना पड़ेगा, फिर चेक कीजिए कौन सा है, ये देखो परफेक्ट आ रहा है हमारा, ठीक है। तो इसी तरीके से हमें उसको पूरा फॉलो करना है। और देख लेते हैं यहाँ से, तो फिलहाल आप सारे में अप्लाई कर दो। जैसे कि एक यहाँ पर लिया गया है तो आप इसको पकड़ें और इसको पकड़ें और यहाँ से देखिए ये हमारा टेढ़ा जा रहा है कि नहीं जा रहा है, हैं? जा रहा है ना। तो अब ज़रा देखिए इसको आप कैसे ठीक करते हो। सेलेक्ट, यहाँ से आप ऑब्लिक लें और यहाँ पे हमें एंगल तो पता नहीं है ना, आ? कितना एंगल पता है, इसके और इसके बीच का एंगल हमें बिल्कुल भी नहीं पता है। तो आपको क्या करना होगा, ऑर्थो को ऑफ करना होगा और क्या है यहाँ से पकड़िए और एग्जैक्टली हमें इस लाइन के सीधा में ही कहीं तो लेके छोड़ देना है, या यू कैन सी ये बराबर में आएगा हमारा। तो आप इसको डायरेक्ट क्लिक कर दें, ये देखिए परफेक्टली आ चुका है। और आप इसको क्या कर सकते हैं, स्टैंडर्ड में ले सकते हैं, we don't need that actually, zero में लीजिएगा, ठीक है। तो ये देखिए परफेक्ट इस फेस के हिसाब से ये आ रहा है, ठीक है। थोड़ा उधर चला गया ना, तो हमें क्या करना चाहिए, फिर से ऑब्लिक एंगल लेना चाहिए। ये रहा ऑब्लिक एंगल और यहाँ से मैंने क्लिक किया और जाके आप क्या करो, डायरेक्ट इस इसी लाइन के बराबर में लो, मतलब इसके बराबर यहाँ तक ले लो। ये देखिए परफेक्ट आएगा फिर, ये यू कैन सी। इधर जाएंगे तो मे बी थोड़ा सा टेपर आ जाए, तो बस इस लाइन के सीधा में ही जाइए। ये देखिए परफेक्ट आ गया हमारा। हम्म, और क्या है भाई, थोड़ा टाइम टेकन है, याद रखिएगा, तो हमें ध्यान रखना पड़ेगा। ये देखो 17 का है, तो 17 हमें यहाँ से लेना है।
आई होप आप ये कर सकते हो, तो हमें इसकी ज़्यादा ज़रूरत अभी नहीं पड़नी चाहिए। या यू कैन सी, अगर नहीं दिख रहा है तो ऑर्थो को ऑन कीजिए ताकि आप स्ट्रेट काम कर सकें, एफ फाइव प्रेस करके आप जा सकें, ठीक है। यहाँ से अगर आपको नियरेस्ट जाना है तो ये देखिए गड़बड़ आ रही कि नहीं आ रही, तो अब जो है आपको यहाँ से लेना पड़ेगा, इधर एक सेंटर लाइन वगैरह लेना पड़ेगा हम लोगों को, ठीक है। यहाँ से आप सेंटर लाइन ले लो ताकि आप आसानी से काम कर पाओ। हियर यू कैन सी ये हो गया। अब टी आर डबल इंटर करें, फिर जाके यहाँ से यहाँ तक आप आराम से अप्लाई कर सकते हो, बट यहाँ पे हमें वो चेंज करना होगा। तो मैं पूरा नहीं दिखाऊंगा क्योंकि कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। अब देखिए इसको जो है इस फेस के बराबर चाहिए, यानी इधर हमें लेना है, तो कितना आएगा हमारा, आप डाल सकते हो थर्टी डिग्री में। यहाँ से ऑब्लिक एंगल में सेट कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ से थर्टी डिग्री डाल दो, वन सेकेंड, इधर इसके बराबर में चाहिए ना, इधर हमारा शायद वन फिफ्टी का है, तो हम ये ऑब्लिक लेते हैं, इसको सेलेक्ट करता हूँ, राइट क्लिक वन फिफ्टी में आएगा ये हमारा। या यू कैन सी परफेक्टली इस फेस के साथ ये अलाइंड हुआ है। तो ये कमाल का कंसेप्ट मैंने आपको बता दिया है, किसी भी फेस में आप आराम से अप्लाई कर सकते हो। अच्छा एक और चीज़ है, जैसे कि सिलेंडर में अप्लाई करना है आपको डायमेंशन, तो आप तो ऐसे तो ले सकते हो, बट यहाँ से पकड़िए और यहाँ पर जाके आप छोड़ सकते हो। यहाँ पर तो कुछ भी नहीं दिख रहा जैसा यहाँ दिख रहा था, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं क्लिक करता हूँ तो ये एक्यूरेट नहीं आने वाला है, तो आपको जो है थोड़ा सा ध्यान से काम करना होगा। यहाँ लेता हूँ मैं सेंटर लाइन, इधर से यहाँ से ऊपर एफ फाइव प्रेस करके लीजिए और इसके बराबर में ट्रैक कीजिए तो आपको मिल जाएगा, और आप चाहो तो यहाँ से यहाँ तक भी जा सकते हो। फिर एक और काम कर देना है, हम ऊपर चले जाते हैं और जाके आप इसको क्या कीजिए, यहाँ से आप इसको ट्रैक कर सकते हो, या यू कैन सी ये हो गया हमारा ट्रैकिंग। आई बात समझ में? अब देखिए इस तरह से हमें वो लेना पड़ेगा, तब जाके हम आराम से उसको डायमेंशन दिखा सकते, नहीं तो नहीं आएगा फिर, ठीक है। आप चाहो तो टी आर डबल इंटर करके इसको और इसको हटा दो, अभी हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो थोड़ा थोड़ा हमें चलना है, बट परफेक्टली तरीके से चलना है। एक तो ये हो गया, फिर आप इसको सेलेक्ट करें, यहाँ से पकड़ के कंटिन्यू ले लें। अभी देखो यहाँ से तो हमें नहीं मिलेगा, तो आपको क्या करना चाहिए, एक लाइन ले लेता हूँ मैं इधर से इधर तक, टी आर डबल इंटर, ऐसा M A four match property, ये हो गया। अब जाके हम इसमें ले सकते हैं आसानी से, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक ले लो, देख रहे, दिख रहा है आपको। अब बताइए ये हमारा 90 डिग्री का है ना, पूरा वर्टिकल गया, तो ये 90 डिग्री ऑब्लिक एंगल रखेंगे हम लोग। यहाँ से आप ऑब्लिक लो, दोनों को सेलेक्ट करो, इंटर 90 डिग्री कर दो, ये देखो परफेक्ट आ गया। और इसका टेक्स्ट स्टाइल देखो, आप दोनों को सेलेक्ट करके यहाँ पे एनोटेट में जाओ, जाके चेक करो बाबा आपका कौन सा परफेक्टली बैठ रहा है। ये नहीं बैठेगा, ये बैठ रहा है, बराबर है, आप इसको ले लो फिर।
ये दिख रहा है कितना कमाल का है। थोड़ा सा अगर हम ध्यान देंगे तो हमारा काम आसान हो जाता है। अगर आप चाहो भी तो यहाँ से सेंटर वेंटर हटा सकते हो और इसको भी आप हटा सकते हो, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक आएगा, ठीक है। हम्म? और बाकी का कोई इशू नहीं है, मैंने बता दिया। अगर यहाँ पर भी दिखाना है तो यही फंडा आपको फॉलो करना पड़ेगा। और देखिए एक और चीज़ है, यहाँ पर देखो 32 दिया गया है तो आप ये भी ले सकते हो। तो एक एक चीजें मैं दिखा देता हूँ, बाकी का आप कर लेना। लीडर से हमें बनाना है तो यह you can see, आप दिखाना चाहो यहाँ से तो दिखा सकते हो, कोई इशू नहीं है। इधर से आप ऑर्थो को ऑफ कर दो ज़रा सा, ये हम ऐसे ले लेते हैं, आर फॉर रेडियस 32, बाहर क्लिक कर दो, तो इस तरह से आपको दिखाना होगा। और यहाँ पर भी लेना है आपको, तो यहाँ से भी आप जाइए इधर आर फॉर रेडियस 44, और अगर ये टेढ़ा जा रहा है तो आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, इधर से एक ऐसा लाइन ले सकते हैं, इसको जो है पकड़ के आप इसके बराबर में कर सकते हैं। दिख रहा है आपको? हाँ, तो ऐसा आप करेंगे तो पता भी नहीं चलेगा कि रेडियस लिया है कि लीडर से लिया है। सो दिख रहा है ना, ठीक है। तो इस तरह से हम कर सकते हैं। और बाकी का कुछ भी नहीं बचा, ये सब आप कर लेना, बाकी का कुछ भी नहीं है इसमें। आ, बाकी आएगा आपको करने को, ठीक है। बाकी रेडियस, ये हाइट वगैरह, एक हाइट का दिखा देता हूँ मैं, आ, ये सिलेंडर वाला हाइट। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा ज़रा गौर से देखिएगा। तो हमें थोड़ा सा मेहनत करनी होगी। यहाँ से इसके सेंटर से मैं क्या करता हूँ, ऑर्थो को ऑन करता हूँ और इसके बराबर में चला जाता हूँ। तो ये हमारा एक्यूरेट तो नहीं आएगा, सेंटर से हमें लेना पड़ेगा पूरा। तो यही एक दिक्कत आती है इस तरह से लेने में। यहाँ से हमें कितना लेना है, 32 का ले लेना है। 32 मतलब क्या, इसके बराबर में, ठीक है। अभी देखिएगा कि टोटल आप यहाँ से यहाँ तक जाओ, टी आर डबल इंटर कर दो, ये हो गया हमारा। अब आपको क्या करना है, यहाँ से यहाँ तक ले लेना है। और जैसा कि आप देख पा रहे हो इसकी हमें ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब सिर्फ इसको ले लेना है। अब ये कितना 30 डिग्री में आएगा, तो डायमेंशन ये लेता हूँ, सेलेक्ट इंटर 30 डिग्री ले लो और ये परफेक्ट आया हुआ है। तो यही मेथड है इसका लेने का। हियर you can say, आप अगर चाहते हो तो इसको रखो, नहीं तो आप इसको डिलीट कर सकते हो। नहीं तो एक और चीज़ है, आप इसके अंदर को हटा दो, ठीक है, दैट्स इट. ये देखो टॉप से आ गया। उसी तरीके से यहाँ पर भी ले लेना है। और देखिए अगर आप यहाँ से यहाँ सेंटर तक दिखाना चाहते हो तो आपको क्या करना होगा, यू कैन सी हियर, यहाँ से 44 44 प्लस 32 कितना? 44 76 का हो जाएगा। अब जाके आप क्या कर सकते हो, इसको सेलेक्ट यहाँ से पकड़ो कंटिन्यू डायमेंशन, जाके आप यहाँ पे टच कर दो तो 75 आपका मिल जाएगा। M A for match property करके चेक करता हूँ तो यहाँ पर ऑब्लिक एंगल अप्लाई नहीं होता है, आपको मैनुअली करना पड़ेगा यहाँ से 30 डिग्री। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो, ये देखो कितना कमाल का है। इस तरीके से आप वन बाय वन करके इसको पूरा कंप्लीट कर सकते हो। तो यही एक आ, शानदार कंसेप्ट था आइसोमेट्रिक में प्रॉपरली डायमेंशन दिखाने का। आप ज़रूर ट्राई कीजिए। अच्छा, एक डायमीटर अगर किसी में दिखाना दिखाना रहे तो आप क्या कर सकते हो, जैसे कि यहाँ पर लिया गया है डायमीटर, तो ये लीडर से आएगा, ठीक है। आप यहाँ से क्लिक करें, ऑर्थो को ज़रा ऑफ कर दें, इधर जाइए, डायमीटर लेना है तो आपको मिल जाएगा ना, यहाँ पे देखिएगा सिंबल डायमीटर। अब डायमीटर कितना भाई, थर्टी, तो ले लो थर्टी का, स्पेस मत लो यार यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ से आपको डायमीटर लेना, डायमीटर ले लो, बाहर क्लिक कर दो, दैट्स इट. तो इस तरीके से आप डायमीटर भी दिखा सकते हो और इसमें कुछ भी नया नहीं है। आप डायमेंशन का अलाइनमेंट सीख गए, टेक्स्ट का अलाइनमेंट सीख गए, है ना। तो आई होप आज का जो ये सेशन रहा रहा होगा, बड़ा ही इंपॉर्टेंट चीज़ हमने बताई है, how to create the new text style, है ना, and how to set the oblique angle, ये सारी चीज़ें हमने बता दिया है। अलग अलग स्टाइल वन, स्टाइल टू में ऑब्लिक एंगल आपको सेट कर लेना है और जिस डायमेंशन में आपको अप्लाई करना है जस्ट सेलेक्ट कीजिए और एनोटेट में जाके यहाँ पर लिस्ट बनेगी, इसमें आप सेलेक्ट करके उसको अप्लाई कर सकते हो। इस तरीके से आप हज़ारों डायमेंशन स्टाइल, हज़ारों टेक्स्ट स्टाइल सेट कर सकते हैं, अपने तरीके का फॉन्ट ले सकते हैं, अपनी हाइट ले सकते हैं, अपना ऑब्लिक एंगल ले सकते हैं। ये सारी चीज़ें आपके हाथ में होती है फिर, ठीक है। चलिए तो फिर आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, इस सेशन में इतना ही।